Hello students, students, आज हम आपका revision work के start करेंगे, जिसमें आपके chapter 3 का reproduction in plants उसको अच्छे से explain करेंगे Then reproduction in plants का मतलब होता है, जो plants के अंदर reproduction होता है reproduction मतलब जो एक से दो reproduce होने के बाद, जो living organism होते हैं, वो अपने ही तरीके का यानि कि जैसे वो होते हैं, खुद ऐसे ही तरीके का एक और अपने अंदर से produce करते हैं reproduce करते हैं, तो उसी कोई बोलते हैं, reproduction यानि कि दुबारा से उसका product होना, यानि कि produce होना, production होना तो plants के अंदर पढ़ेंगे इस चीज के लिए, चलिए start करते हैं, सभी बच्चों अपनी copy को open करेंगे, notebook को open करेंगे और chapter 3 निकालेंगे, keywords, सबसे पहले keywords पढ़ेंगे, first keyword है the male part of the flower, यानि की flower का male part, उसको क्या बोलते हैं, flower के male part को stamen बोलते हैं, बच्चों क्या बोलते हैं, stamen, second है, it develops into a new plant, यानि की जो new plant में develop होता है, उसको क्या बोलते हैं, embryo, e, m, b, r, y, o, embryo बोलते हैं उसको, third है, the tube that connects the pistol to the ovary, उस tube का नाम बताना है, जो पिस्टिल से connect होती है, कहां तक connect होती है, ओवरी तक, यानि की जो पिस्टिल से ओवरी तक connect होती है, उस tube का क्या नाम है, तो उस tube को बोलते हैं, style, s, t, y, l, e, next है, it provides nutrients to the embryo of the seed, यानि की जो embryo होता है, वो nutrients provide करता है, कहां किसे provide कराता है, वो कराता है seed को, to the embryo of the seed, यानि क seed का जो embryo होता है वो provide कराता है nutrients तो उसको क्या बोलते हैं endo sperm यानि कि वो क्या होता है जो provide कराता है nutrients embryo seed के जो embryo होते हैं उसको endo sperm next है the innermost circle inner flower यानि कि flower के अंदर जो circle होता है innermost circle जो होता है उसको क्या बोलते हैं तो बच्चों उसको बोलते हैं पिस्टिल पिस्टिल नेक्स्ट है आपके डिफाइन पर ध्यान दीजें सबी बच्चे फर्स्ट है रिप्रोडक्शन दा प्रोसेस बाइविच ए लिविंग ओर्गेनीजम इस एबल तू प्रोड्यूज मौर ओफिट्स ओन काइंड इस कॉल्ड रिप्रोडक्शन यानि कि वो प्रोसेस जिसमें लिविंग ओर्गेनीजम एबल होते हैं योग्यों होते हैं प्रोड्यूज करने के लिए अपने ही तरीके का अपने ही प्रकार का एक या एक से ज़ादा उसको क्या बोलते हैं रिप्रोडक्शन आप कह सकते हो जैसे एक छोटा सा बेवी बोर्ण होता है चाहे वो एनिमल्स का हो चाहे वो हुमन बिंग का हो तो उसमें क्या होता है कि वो अगर हुमन बिंग का होगा तो अपने यानि कि हुमन जैसा होगा मनुष्य जैसा होगा अगर जानवर किसी भी जानवर का होगा कि भी हो सकता है जानवर में अगर उनके तरह एक होगा तो उनके जैसा ही जनम लेगा उनका जो बेबी होगा तो इसी तरह उसको क्या बोलते है ओन का इंड यानि की उसी प्रकार का एक जो प्रोड्यूस होता है तो उस उस प्रोसेस को क्या बोलते है रिप्रोडक्शन second है pollination the process of transfer of pollen grains from the enter to the stigma of a flower is called pollination वो process जिसमें pollen grains transfer होते हैं enter से stigma तक flower के यानि कि flower के अंदर एक पार्ट होता है enter और एक पार्ट होता है stigma तो enter से stigma तक जो pollen grains होते हैं जो फूल के अंदर छोटे छोटे दाने जिसको आप बोलते हो जो फूल के अंदर पाय जाते हैं तो वो एक जगह से यानि कि enter से stigma तक जाते हैं तो उस process को उस transfer of pollen grains को pollination बोला जाता है pollination के द्वारा ही flowers में reproduction possible है next चलते हैं very short question answers पर चलिए first question है name the two types of pollination यानि कि दो type के pollination होते हैं तो उनके हमें क्या बताने हैं नाम बताने हैं तो first है self pollination second है cross pollination बच्चो first क्या है self pollination and second है cross pollination then next second question है give two example of self pollination self pollination के दो example देने हैं तो जिसमें जिन plants में self pollination होता है तो ऐसे कौन से example हैं ऐसे दो example हैं first है pea, pea plant और next है china rose, china rose के plant में भी self pollination होता है बच्चो अब चलते हैं next page पर चलिए third question है इसमें third question पर ध्यान दीजेगे give two example of cross pollination हमें इसी तरह से जैसे हमने self pollination के example दिये हैं उसी तरह से cross pollination के दो example के नाम बताने हैं तो first है से कौन से plant है जिनके अंदर cross pollination होता है cross pollination होता है apples के अंदर and daffodils के अंदर first apples and then daffodils यानि कि daffodils और apples के अंदर cross pollination होता है next question है आपका name the agents of seed disposal ऐसे हमें agents का नाम बताना है जिनके अंदर seed dispersal होता है यानि कि जो उनका bees होता है जो उनका seed होता है वो एक जगे से दूसरी जगे चला जाता है तो किसके द्वारा वो जो seeds है वो एक जगे से दूसरी जगे दूसरे place पर चले जाते हैं तो किन agent के द्वारा चले जाते हैं तो उसी तरह से हमें agents का नाम बताना है तो first agent है wind यानि की हवा में उड़के जा सकते हैं second है animals के द्वारा अगर किसी भी चीज का bees है तो animals उसका fruit खाएंगे या flowers को भी खा लेते हैं तो उनके bees खाने के बाद कहीं और दूसरे place पर डाल देते हैं third है water कहीं पर बारिश हो गई पानी में बहके कोई bees चला गया कोई seed चला गया flower चले गए उनके जो seeds होते हैं वो चले गए पानी में बहा करके या फिर कहीं बारिश हो गई उसके द्वारा तो water के द्वारा next is self explosion self explosion का मतलब है जब वो खुदी एक जगे से दूसरी जगे food जाते हैं जो bees होते हैं वो अंकुरी तो जाते हैं और उनमें से बढ़ पोदा निकल जाता है तो self explosion बोलते हैं कि वो एक जगे से दूसरी जगे जैसे कोई भी हमारा seed है वो उपर से नीचे गरा कोई भी fruit है और fruit गिरने के बाद वो क्या हो गया टूट गया बिखर गया तो उसमें से जो bees निकले वो इधर उदर गिर जाते हैं अब पपाया जो होता है अगर वो पेड़ से नीचे गिर गया तो उसके जो bees होंगे वो मतलब वो टूट गया जो पपाया तो उसके जो bees निकल गए वो बिखर गए तो बिखरने के बाद वो एक जगे से दूसरी जगे चले जाएंगे विखर जाएंगे वीज भी उसके तो इसी तरह से बहुत सारे fruits होते हैं नेक्स्ट है आपका question number fifth name the two types of Indian crops दो Indian crops के नाम बताने है टाइपस बताने है तो ऐसे कौन से types Indian crops के food crops and cash crops food crop और cash crop Indian crops है crops के प्रकार है टाइप है next question है give two example of self explosion यानि की self explosion के दो example बताने है जिन जो खुद से ही exploit हो जाते है seed dispersal होता है जिनका खुद से तो poppy plant के seed and pea plant के seed दो ऐसे प्लांट है जिनका self explanation होता है next question है write the common mode of vegetative propagation और reproduction और reproduction गता है रिप्रोडञ्ट्चन और रिप्रोडट्चन के दो common mode बताने है वेजिट एटिटिव प्रोड़चन बोलो या फिर वेजिट्रेटिव रिप्रोड़र्ट्शन बोलो तो common mode क्या है, by root, root के द्वारा, by stem, stem के द्वारा, by leaf, leaf के द्वारा, इनका vegetative reproduction होता है, यानि कि वो reproduce किये जाते हैं, एक से दो या दो से चार बनाए जाते हैं, तो कौन-कौन से, किस method के द्वारा, कौन-कौन से mode होते हैं, root के द्वारा, by stem के द्वारा, by leaf, leaf के द्वारा, प ये learn भी करने है, with spelling learn करने है चलिए, अब आते हैं short question answers पर first question है, name the parts of a flower, flower के parts के नाम बताने है, तो first है sepals, second है petals third है stigma fourth है style, fifth है pistol, sixth है ovary seventh है stamen, and eighth है ovule, okay students, एक बार और pronounce कर देती हूं उन सब को, first है sepals second है petals third है stigma, fourth है style, fifth pistol sixth ovary, seventh stamen, eighth ovule ये सब parts है flowers के सभी बच्चों के ही सारे नाम लर्ण होने चाहिए, with spelling, okay students चलिए, next phase पर चलते है, second question है what is germination, germination क्या होता है, the process of a seed, growing into seedling is called germination by which seed are scattered, वो प्रोसेस, जिसके द्वारा जो बीज होते हैं, वो इस्कैटर्ड यानि कि बिखर जाते हैं, away from the parent plant, यानि कि जो उनका parent plant है, यानि कि जिस plant पर वो उगे हुए हैं, अगर फूल है, फूल के बीज, या फिर fruits है, fruits के बीज, तो वो उनसे अवे यानि कि दूर हो ज explosion, तो ये method होते हैं, ये mode होते हैं, जिनके द्वारा ये agents होते हैं, जिनके द्वारा seed dispersal होता है, यानि कि seed एक जगे से दूसरी जगे चले जाते हैं, अपने parent plant से अलग हो जाते हैं, तो उसी को ही क्या बोलते हैं, उसी को बोलते हैं, seed dispersal, next question है आपका बच्चो, list five things that our farmer needs to consider for growing good crops, यानि कि ऐसी पाथ चीजों के नाम बताने हैं, जो farmer को जरूरत होती है, farmer को अवशकता होती है, जिसकी for growing good crops, यानि कि अच्छी फसल, अच्छी crops को उगाने के लिए, grow करने के लिए, चलिए answer है, if farmer needs to consider for growing good crops, जो farmer को अवशकता होती है, need होती है, अच्छी फसल को उग पता करते हैं कि किस तरीके का किस प्रकार का जो पोदा है वो सोयल में मिट्टी में उगेगा सेकिंड है how to get the soil ready for planting यानि कि planting के लिए हमें कैसे मिट्टी को तयार करना है कैसे हमें मिट्टी को उपजाओ बनाना है ये पता होना चाहिए इन सब चीजों के आवशक्ता होती है how to grow the crop और हमें फसल को कैसे उगाना है ये पता होना चाहिए अगर इसकी जानकारी नहीं है तो बच्चों जो farmers हैं वो अपनी खेती या फिर वो कोई भी crop उगा रहे हैं कोई भी फसल बना रहे हैं तो वो अच्छे से नहीं कर पाएंगे fourth part है how to get rid of weeds and crop past यानि कि हम farmers को ये भी पता होना चाहिए कि अगर हमारी फसल में past यानि कीट पतंगे लग जाते हैं तो हमें उनसे कैसे छुटकारा पाना चाहिए कैसे हमें उनसे बचना चाहिए तो हम अपनी फसल को कैसे बचा सकते हैं fifth point है how to irrigate the crops कैसे हम अपनी crops को irrigate कर सकते हैं का मतलब होता है जो हम पानी वगेरा देते हैं अपनी फसलों में तो हमें यह भी पता होना चाहिए कि हमें कब-कब किस टाइम देना चाहिए और कितना पानी देना चाहिए अपनी फसल में okay students next question है question number fifth name the seeds that are dispersed by different agent ऐसे seed के नाम बताने है जो different agent के द्वारा dispersed होते हैं और ऐसे agents के नाम भी बताने हैं तो सबसे पहले है first है seeds of milkweed milkweed का seed होता है by wind जो wind के द्वारा dispersed होता है second है seeds of xanthium xanthium का जो seeds होता है plant है यह सारे तो xanthium का जो seed होता है वो animals के द्वारा dispersed होता है थर्ड है seed of water lily, water lily का जो seed होता है वो by water के द्वारा disperse होता है and then fourth है seeds of pea plant, जो pea plant का seed होता है by self explosion यानि कि वो खुद बिखर जाता है, खुद disperse हो जाता है और खुद उसमें से plant grow हो जाता है next question है आपका, जिसमें difference दिया हुआ है, difference पर चलेंगे, सभी बच्चे next page open करेंगे difference का question है, difference between cross pollination and self pollination तो cross pollination क्या होता है और self pollination क्या होता है, चलिए पढ़ते हैं self pollination पढ़ेंगे पहले, if the pollen grains from the enter of a flower are transferred to the stigma of the same flower, it is called self pollination यानि कि, if the pollen grains, जो pollen grains होते हैं, from the enter, flower के enter से stigma तक transfer हो जाते हैं stigma तक चले जाते हैं, of the same flower, और same flower के होने चाहिए, वो pollen grains यानि कि, जो same flower होता है, यानि कि एक plant पे जो दो full लगे होए होते हैं, उनके जो pollen grains होते हैं वो full के enter से full के stigma तक जब चले जाते हैं आपस में change हो जाते हैं, transfer हो जाते हैं तो उसी कोई क्या बोलते हैं self-pollination यानि कि एक ही plant के a same flower जो transfer हो जाते हैं उनके pollen grains तो उसी कोई self-pollination बोलते हैं एक जामपल है pea plant and china rose, next है cross-pollination, cross-pollination की बात करें, if the pollen grains from enter of one plant reach the stigma of a flower on another plant, यानि कि अब हमने हैं जो self-pollination में बात की थी, यानि कि यहां पर जो बात की थी, वो थी same flower, यानि कि उसमें क्या था, same flower थे, ठीक है, अब जो हम बात करेंगे, उसमें हम बात करेंगे cross-pollination की, या इसमें जो plant होंगे, वो क्या होंगे, different होंगे, यानि कि एक जैसे नहीं होंगे, ठीक है, students, समझ आ रहा है, चलिए, तो जो इसमें pollen grains होंगे, वो different flowers के होंगे, different plant के होंगे, तो उसके एक flower के, एक plant के enter से, दूसरे plant के stigma तक जब pollen grains transfer हो जाते हैं, यानि कि एक से दूसरी जग और इसके example है, apples and daffodils, तो इसके दो example है, cross pollination के apples and daffodils, ठीक है, apples और daffodils के pollen grains होते हैं, वो different flowers के, different flowers तक पहुँचते हैं, तो उसी के द्वारा cross pollination होता है, बच्चों आपका ही chapter complete होता है, बहुत अच्छे से ये वीडियो देखनी है, आपको बहुत अच्छे से समझनी है और सभी बच्चों को सारे question answers with spelling learn भी करने है, thank you students, have a nice day.